स्वागत है आप सभी का Type's Of Ship series के एपिसोड नंबर सेवन में, जिसमें आज हम ड्रिलर शिप्स या Drilling ships के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। समुद्र में ऑयल या गैस रिग्स को इंस्टॉल करने से पहले हमें समंदर में तेल की खोज करनी होती है। समंदर की गहराइयों में नीचे तक खुदाई या drilling करके कच्चे तेल या विभिन्न प्रकार के गैसेस की खोज की जाती है। Drilling की प्रक्रिया के दौरान ऑयल या गैसेस की सफलतापूर्वक खोज होने के बाद उस जगह पर ऑयल या गैस रिग्स को इंस्टॉल या स्थापित किया जाता है। इस खोज के दौरान drilling की प्रक्रिया को करने के लिए जो शिप्स यूज होते हैं उन्हें drill ships या Drilling ships कहा जाता है। इन शिप्स के हल यानी कि निचले हिस्से में एक drill केसिंग मशीन फिटेड होती है, जो समंदर के नीचे तेल की खोज के दौरान होने वाली drilling की प्रक्रिया को बड़ा ही आसान बना देती है। Drill ships गहरे या बहुत गहरे समंदर में भी drilling से संबंधित सभी कार्यों में पूरी तरह से सक्षम होते हैं। इन शिप्स को साइंटिफिक रिसर्च से संबंधित drilling की प्रक्रियाओं में भी यूज़ किया जाता है। Drilling ships की अगर हिस्ट्री की बात करें तो सी यू एस एस वन दुनिया का पहला drilling ship था, जिसे रॉबर्ट एफ बॉर नामक व्यक्ति ने साल 1955 में डिज़ाइन किया था। ग्लोबल मरीन इस शिप की ओनर कंपनी थी और इस शिप को सर्विसेज के लिए साल 1961 में लॉन्च किया गया। सी यू एस एस वन समंदर के नीचे साढ़े तीन सौ फीट तक drilling करने की सक्षमता रखता था। सी यू एस एस वन के बाद जितने भी Drilling ships इंडस्ट्री में लॉन्च हुए हैं, उनकी drilling डेप्थ कैपेसिटी इस टेबल पर मेंशन की गई है। आज के ज़माने के सारे Drilling ships का संचालन डायनामिक पोजिशनिंग सिस्टम्स की मदद से किया जाता है। अगर आप Drilling ships के और पिक्चर्स देखकर इनके स्ट्रक्चरल डिज़ाइन को और अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। अगर आज के इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने मिला हो, एक नया पर्सपेक्टिव मिला हो, तो इस वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए। Type's Of Ship सीरीज़ के पहले छः एपिसोड्स अगर आपने मिस कर दिए हैं तो उनकी लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के एंड में है। हमारे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम डायनेमिक पोजिशनिंग सिस्टम्स को कवर करने वाले हैं, तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका समय शुभ हो। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में।